Welcome back to my YouTube channel. This is the third way we are going to study that how human actions can affect the earth. तो ये है greenhouse gases and climate change. अब हमने इसको वन बाय वन स्टडी करना है कि Greenhouse Gases बेसिकली हैं कौन सी और उनसे क्लाइमेट में क्या क्या चेंज आ रहा है। अब हमने पढ़ा था कि ह्यूमन जो हैं वो इकोसिस्टम को बहुत ज़्यादा डिस्टर्ब कर रहे हैं, क्योंकि वो कुछ ऐसे केमिकल्स रिलीज़ कर देते हैं मेडिसिन्स वगैरह बनाते हुए या इंडस्ट्री, इंडस्ट्री में कुछ ऐसे केमिकल्स यूज़ होते हैं, ठीक है, जो कि ना पोल्यूशन काज कर रहे हैं या फिर वो नेचुरल जो इकोसिस्टम कंडीशंस हैं उनको चेंज कर रहे हैं। सो, ये कुछ ऐसे वेस्ट प्रोडक्ट्स होते हैं जो गैसेस की फॉर्म में होते हैं। पास्ट में तो ये कहा जाता था कि एटमॉस्फेयर जो है ना वो बहुत बड़ा है, वो इन सारे मटेरियल्स को ना अब्जॉर्ब कर लेगा, लेकिन अब हमें पता है कि ऐसा बिल्कुल नहीं है। ये जितने भी मटेरियल हम रिलीज़ करते हैं ना, ये एटमॉस्फेयर की कंडीशंस को चेंज कर रहे हैं। तो आज हमने देखना है कि जो कार्बन डाइऑक्साइड है उसकी कंसंट्रेशन इंक्रीज़ हो रही है और जो बाकी Greenhouse Gases हैं उनकी कंसंट्रेशन इंक्रीज़ होने से एटमॉस्फेयर पे क्या फ़र्क पड़ रहा है। अब पहले हम देखेंगे कि एटमॉस्फेरिक लेवल्स जो हैं वो क्यों बढ़ रहे हैं। तो इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन जब से आई, यानी जब से इंडस्ट्रीज़ लगना शुरू हुई, जब से इंडस्ट्रीज़ का ज़्यादा कह लें कि लोगों, लोग जो हैं वो ज़्यादा इंडस्ट्रीज़ पे डिपेंडेंट हो गए, तो कार्बन डाइऑक्साइड कंसंट्रेशन जो है वो ज़्यादा होना शुरू हो गई। क्यों? क्योंकि एक तो फॉसिल फ्यूल्स बर्न किए जाते हैं एनर्जी वगैरह के लिए, तो भी कार्बन डाइऑक्साइड रिलीज़ होती है। सेकंड क्या होता है, डिफॉरेस्टेशन होती है, तो भी कार्बन डाइऑक्साइड जो है, अ, उसकी कंसंट्रेशन जो है वो इंक्रीज़ होती है, क्योंकि प्लांट्स बेसिकली आपको पता है ना फोटोसिंथेसिस में यूज़ कर लेते हैं, तो जब डिफॉरेस्टेशन हो जाएगी तो कार्बन डाइऑक्साइड की कंसंट्रेशन ऑटोमेटिकली इंक्रीज़ हो जाएगी। यहाँ पे एक कंपैरिजन किया गया है, 1850 से पहले हमारे एटमॉस्फेयर में कार्बन डाइऑक्साइड की कंसंट्रेशन कितनी थी, 274 पार्ट्स पर मिलियन। उसके बाद 1958 में एक और मेजरमेंट की गई, कौन से एरिया में, मोना लुआ पीक है, तो वहाँ पे ना, अ, कार्बन डाइऑक्साइड कंसंट्रेशन मेजर की गई। वहाँ पे जो हमें रिजल्ट मिला वो थोड़ा सरप्राइजिंग था। क्यों? क्योंकि वहाँ पे कंसंट्रेशन कितनी थी, 316 पीपीएम पार्ट्स पर मिलियन, यानी देखें ऑलमोस्ट 100 ईयर्स के बाद कार्बन डाइऑक्साइड कंसंट्रेशन बहुत ज़्यादा हो गई, 274 पीपीएम से 316 पीपीएम। और अगर हम आज की कंसंट्रेशन देखें तो वो है 400 पीपीएम, यानी वो नाइनटीन सेंचुरी के मिड से अब तक 40% ज़्यादा हो गई है। ये इंक्रीज़ जो है ना, इसने साइंटिस्ट को सोचने पे मजबूर कर दिया। क्यों? क्योंकि कार्बन डाइऑक्साइड इंक्रीज़ और किस चीज़ को इंक्रीज़ करती है, हमारे इन्वायरमेंट के टेम्परेचर को, ग्लोबल टेम्परेचर जो है उसको इंक्रीज़ कर देती है। जितनी ज़्यादा कार्बन डाइऑक्साइड इंक्रीज़ होगी, इन ग्लोबल टेम्परेचर उतना ज़्यादा इंक्रीज़ होगा। क्यों? देखिए ना, कि जो सोलर रेडिएशंस होती हैं, जैसे ही वो प्लैनेट से टकराती हैं, वो स्पेस में बैक चली जाती हैं, ठीक है, रिफ्लेक्ट हो जाती हैं। और अब ऐसा है कि बहुत सी और भी गैसेज है, जैसे कार्बन डाइऑक्साइड है, मीथेन है, वाटर वेपर्स वगैरह, ये सारे जो होते हैं ना ट्रांसपेरेंट हैं विजिबल लाइट के साथ। उसके साथ कह लें कि ट्रांसपेरेंट होते हैं विजिबल लाइट के लिए और अब्जॉर्ब कर लेते हैं इंफ्रारेड रेडिएशंस को। ठीक हो गया। जब अर्थ इनको रिलीज़ करती है तो ये कुछ जो हैं वो वापस अर्थ की तरफ ही आ जाती हैं और ये हमारी अर्थ में रहती हैं, अकोमुलेट होती जाती हैं, जिसकी वजह से टेम्परेचर जो है वो ज़्यादा हो जाता है, जिसको हम क्या कहते हैं, ग्रीन हाउस इफेक्ट कहते हैं। ठीक है, ये गैसेस जो हैं बेसिकली ये वापस अर्थ में ही अकोमुलेट हो जाती हैं और ये बाहर नहीं निकल सकती हमारी अर्थ से, जिसकी वजह से अर्थ का टेम्परेचर जो होता है वो ज़्यादा होता जा रहा है। अच्छा, साइंटिस्ट जो है ना वो स्टडी उन्होंने बहुत ज़्यादा किया कि Greenhouse Gases जो हैं वो कैसे हमारी अर्थ का टेम्परेचर बढ़ाती हैं, उसको वार्म करती हैं, और फॉसिल फ्यूल बर्निंग जो हम कहते हैं कि कार्बन डाइऑक्साइड कंसनट्रेशन इंक्रीज़ करता है, तो वो सब ये सब कैसे होता है। अच्छा, अब बहुत से साइंटिस्ट इस बात पे एग्री हैं कि पहले भी थी, मतलब जो कार्बन डाइऑक्साइड कंसनट्रेशन थी ना वो पहले भी ज़्यादा थी, लेकिन अब ह्यूमन एक्टिविटीज़ की वजह से ये और ज़्यादा हो रही है। और अगर यही कंडीशंस रही ना तो जो आप कह लें कि कुछ ही अरसे में जो कार्बन डाइऑक्साइड कंसनट्रेशन है वो डबल हो जाएगी, जिसकी वजह से हमारी अर्थ का टेम्परेचर जो है वो थ्री डिग्री सेंटीग्रेड और बढ़ जाएगा हमारे एटमॉस्फेयर का। अब यहाँ पे ना एक मॉडल बनाया गया, कार्बन डाइऑक्साइड लेवल जो पास्ट में था और टेम्परेचर जो पास्ट में था। कार्बन डाइऑक्साइड लेवल हमें कैसे पता चला पास्ट का, कि हमने मेजर किए कार्बन डाइऑक्साइड बबल्स जो ग्लेशियर की आइस में प्रेजेंट थे और वो basically seven lakh fifty thousand year old थे। इस तरह से हमने कार्बन डाइऑक्साइड जो है उसकी कंसनट्रेशन मेजर की। उसके बाद टेम्परेचर हमने कैसे मेजर किया, टेम्परेचर हमने मेजर किया जो हमारे पास फोसल्स थे, ठीक है, उनको स्टडी करके, इसके अलावा जो केमिकल आइसोटोप्स थे उनको स्टडी करके, यानी हमने एक ग्राफ बनाया, एक कह लें कंपैरिजन किया कि पास्ट में क्या टेम्परेचर था और कार्बन डाइऑक्साइड कंसनट्रेशन कितनी थी, और अब क्या टेम्परेचर है और कार्बन डाइऑक्साइड कंसनट्रेशन कितनी है। और हमें ये रिजल्ट मिला कि अगर अभी कह लें कि 1.3 डिग्री सेंटीग्रेड जो है ना टेम्परेचर इंक्रीज़ हो तो वो बहुत ज़्यादा वार्म हो सकता है as compare to last one lakh years. और ये जो वार्मिंग ट्रेंड है ये हमारी अर्थ पे बहुत ज़्यादा इफ़ेक्ट करेगा। जियोग्राफिकल डिस्ट्रीब्यूशन जो प्लांट्स की है, जो एनिमल्स वगैरह की है, जो प्रिसिपिटेशन की है, वो चेंज हो जाएगी। यानी आप कह लें कि वो एरियाज़ भी चेंज हो सकते हैं जहाँ पे पहले बहुत ज़्यादा बारिश होती थी लेकिन अब नहीं होगी। क्यों? क्योंकि वजह बेसिक क्या है, ग्लोबल टेम्परेचर है, और ग्लोबल टेम्परेचर की इंक्रीज़ की बेसिक वजह क्या है, कार्बन डाइऑक्साइड कंसनट्रेशन है।
अच्छा, यहाँ पे ना एक एग्जांपल है, हमने कहा कि एरियाज़ जो हैं वो ड्राई हो जाएंगे, तो यहाँ पे ना कोनीफरस फॉरेस्ट और टुंड्रा की एग्जांपल है। टुंड्रा बेसिकली आपको पता है आइस वाला सारा एरिया है, अब वहाँ पे आइस मेल्ट हो रही है, जब आइस मेल्ट होगी तो ऑटोमेटिकली वहाँ की जो स्पीशीज़ हैं उनकी भी एक्सटिंक्शन हो सकती है। अब यहाँ पे बात करें आर्कटिक सी की, वहाँ पे बहुत स्मॉल पोर्शन रह गया है आइस का, अगर वो ख़त्म हो जाएगा तो जो पोलर बेयर्स वगैरह हैं, सील्स वगैरह हैं, जो सी बर्ड हैं, उनका हैबिटेट जो है वो समझे ख़त्म हो गया। इसके अलावा आजकल आपने देखा है कि बहुत ज़्यादा आग लग रही है जंगलों में, कभी हम कहीं पे सुनते हैं आग लग गई, कहीं अभी रिसेंटली तुर्की के जो जंगलात हैं वहाँ पे आग लगी हुई थी। उसकी सबसे बड़ी वजह भी क्या है? ग्लोबल वार्मिंग, ठीक है, हाई टेम्परेचर है। हाई टेम्परेचर बेसिकली क्या करता है, फायर का चांसेस इंक्रीज़ करता है फायर के, ठीक है। अच्छा, अब हमने पढ़ा कि ग्लोबल वार्मिंग जो है वो इफ़ेक्ट कर रही है प्लांट कम्युनिटी को, एनिमल्स वगैरह को। तो साइंटिस्ट जो है ना वो सर्च कर रहे हैं कि कोई ऐसा होना चाहिए जिससे हम अपनी स्पीशीज़ को बचा सकें। देखो यहाँ पे ना हमने ये देखना है कि साइंटिस्ट ने एक स्टडी की, पोलन लिए जो फॉसिलाइज थे, ठीक है।
अब जब ग्लोबल टेम्परेचर जो है वो इफ़ेक्ट कर रहा है बहुत ज़्यादा स्पीशीज़ को, तो साइंटिस्ट ने ना एक टर्म यहाँ पे इंट्रोड्यूस करवाई जिसे हम कहते हैं असिस्टेड माइग्रेशन। यानी आपको पता है प्लांट्स जो हैं वो एक्टिवली उनका डिस्पर्सल रेट बेसिकली बहुत स्लो होता है एज़ कंपेयर टू एनिमल। तो क्या किया गया कि वो स्पीशीज़ जो खुद मूव नहीं कर सकती या जिनका डिस्पर्सल रेट बहुत स्लो है उनको ह्यूमन की हेल्प से एक ऐसे एरियाज़ में इंट्रोड्यूस करवाया गया जो कि उनके नेटिव हैबिटेट से बहुत दूर थे, ठीक है। तो इस चीज़ को हमने क्या कहा, असिस्टेड माइग्रेशन कहा। इसकी एक एग्जांपल ये थी कि 2008 में ना एक इंडेंजर्ड ट्री था हमारे पास, टैक्सीफोलिया, जिसके सीड्स जो हैं, seedlings basically hundred of kilometres north from its native range in Florida to Carolina, यानी वो अपने नेटिव हैबिटेट से बहुत ज़्यादा दूर जो है वो इंट्रोड्यूस करवाए गए, ताकि अगर हैबिटेट जो है वो चेंज होता भी है तो इनको दूसरा हैबिटेट जो है वो मुयस्सर आ सके। अब हमने ये तो डिस्कस कर लिया कि कार्बन डाइऑक्साइड कंसंट्रेशन इंक्रीज़ हो रही है, बेसिकली उसके दो रीजंस हैं, फोसल फ्यूल बर्निंग है, डिफॉरेस्टेशन है। उसके बाद हमने जो इफ़ेक्ट हो रहा है इस कंसंट्रेशन के इंक्रीज़ होने का वो भी डिस्कस कर लिया। अब हमने देखना है कि इसका बेसिकली सोल्यूशन क्या है। तो सबसे मेजर हमने कहा कि कार्बन डाइऑक्साइड कंसंट्रेशन कैसे इंक्रीज़ हो रही है, फोसल फ्यूल बर्निंग से। सो इसका सबसे ज़्यादा मेजर सोल्यूशन हमारे पास क्या हुआ कि हम रिप्लेस कर दें फोसल फ्यूल बर्निंग को किसी और एनर्जी सोर्स से। तो वो हमारे पास एनर्जी सोर्सेज प्रेजेंट है जिसमें सोलर एनर्जी आ जाती है, विंड पावर आ जाती है, न्यूक्लियर पावर आ जाती है, ठीक है।
लेकिन इसके बावजूद बहुत सी इंडस्ट्रीज़ ऐसी हैं जो कोल गैस वगैरह पे डिपेंडेंट हैं। तो यहाँ पे एक और ऑप्शन भी है कि अगर कार्बन डाइऑक्साइड कंसनट्रेशन को कंट्रोल किया जाए, यानी वो एक लिमिटेड वैल्यू से ज़्यादा ना हो, स्टेबलाइज हो, तो फिर उस इन गैसेस जो हैं, कोल वगैरह जो हैं, इनको यूज़ किया जा सकता है, क्योंकि ये बेसिकली ट्रेडिशनल कह लें ट्रेडिशनल वे है, लेकिन इसी की वजह से सबसे ज़्यादा कार्बन डाइऑक्साइड कंसनट्रेशन इंक्रीज़ हो रही है। एक तो ये हो गया कि हम रिप्लेस कर दें अपने एनर्जी सोर्स को। सेकंड क्या क्या कॉज था? डिफॉरेस्टेशन। तो सोल्यूशन क्या हुआ? एफॉरेस्टेशन। यानी एक तो हम रिड्यूस करें डिफॉरेस्टेशन को और दूसरा हम जितनी एफॉरेस्टेशन कर सकते हैं, हम यानी हम फॉरेस्ट लगा सकते हैं उतने हम फॉरेस्ट लगाएं। डिफॉरेस्टेशन बेसिकली ना टेन परसेंट जो है वो ग्रीन हाउस गैस एमिशन के लिए रिस्पॉन्सिबल है। तो अगर डिफॉरेस्टेशन नहीं होगी, ग्रास कटिंग नहीं होगी, तो फिर क्या होगा कि कार्बन डाइऑक्साइड कंसनट्रेशन ऑटोमेटिकली कम हो जाएगी। सो बेसिकली ये हमारे पास दो सोल्यूशन है कार्बन डाइऑक्साइड कंसनट्रेशन को कंट्रोल करने के लिए।